नमश्कार दोस्तोर ये लेजुकेशन चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इलहाबाद बैंक के बारे में जानेंगे इस वीडियो में कब घर बेटे बेटे ऑनलाइन कैसे इलहाबाद बैंक में अपने मुबाइल नमबर रेजिस करने के और नमबर चेंज करने के आसा करता हूं जो इंफोमेशन में आज आप तक पहुंचाने वाला हूं आपके लिए जरूर फायदे मन रहे कि इसी बात पर एक लाइक तो जरूर बनता है और बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जान लेते हैं कि मुबाइल नमबर कैसे और चेंज होता है दोस्तों वीडियो के साथ बने रहेने के लिए आपको बहुत बहुत धनिवाद आपको बताना चाहता हूं हमारे चैनल की तरफ से चल रहा है यह गिववे यह बोया का बीवा एम वन माइक्रोफोन यह जो है वह 2019 से 18 वाला पूराना वाला वर्जन नहीं है एक दम यह ब्रांड न्यू वर्जन है यह है 2020 का जो लेटेस्ट वर्जन था जो आपको पता होगा अभी कुछ दो मेने पहले लॉंच हुआ है वही वर्जन में आपको यहां पर गीववे करूंगा इसको जीतने के लिए आपको कुछ steps follow करने होंगे और यह जो पिछला सबसे बड़ी बात है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को प्लीज पूरा देखिए मतलब सुरू से लगा अंतक देखिए ताकि आपको मिल सके पूरी information तो सबसे पहली चीज मैं आपको बताने वाला हूं mobile number change करने का तो यहां पर अगर आपको mobile number है वो पुराना mobile number आपके पास है और आप change करना चाहते हैं तो सिधर से system में आप चले जाए प्लेश्टोर पे और empower इलाबात का जो application है official application इसको download कर ल जो पेन है वो लिख लेना है और जो OTPI का वो में submit कर देना है तो लगबग 48 गंटे के अंदर अंदर आपका mobile number change हो जाएगा successfully तो दस्तों यह तो था सबसे पहला तरीका mobile number change का अब देख लेते हैं mobile number register और change का दूसरा तरीका कौन सा है अब जो दूसरा तरीका है वो है यहा ब्रांच में वहाँ पर ग्राप को यह इस टाइप का ATM मिल जाए तो वहाँ पर आप इसको कर सकते हैं process को तो देख लेते हैं क्या करना है तो सबसे पहले जैसे हम ATM में जाता है तो हमारा card है वो ATM में insert करना है इलाबाद की bank का जो ATM है उसी में यह काम करेगा फिर यहाँ पर देख सकते हैं लिखा होगा service, statement, registration, cash, banking, balance, transfer और pin यहाँ इतने सारे option है अगर यहाँ पर मैं आपको बता दूँ यहाँ पर option देखने को मिलेगा registration का अगर यहाँ पर आपको registration का option देखने को नहीं मिलता है तो कोई घबराने वाली बात नहीं है यहाँ नीचे आपको M, O, R, E More करके option देखने को मिलेगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे तब भी आपको registration मिल जाएगा जैसे हम registration के option के ऊपर क्लिक करता है तो हमारे सामने interface होगा यहाँ पर आधार कार्ड registration, LPG registration, mobile number registration, phone banking registration, तो हम यहाँ पर mobile number registration के ऊपर हम क्लिक कर देंगे जैसे हमने मुबायल नमपर रेजिस्टरिशन के उपर क्लिक किया उसके बाद मैं यहाँ पर भुताए जायगा न्यू मुबायल नमपर रेजिस्टरिशन और चेंज मॊबाय नमबर यहाँ पर अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो like जरूर कीजिए और यहाँ पर जैसे हमने new mobile number registration या फिर change mobile number registration के उपर click करेंगे तो यहाँ पर बता जाएगा please enter your pin, pin enter करना है और confirm कर देना है जैसे हम confirm करेंगे तो यहाँ पर लिखाओगा please send OTP and reference number जैसे हमने mobile number जो नया change करने के लिए इनको request की है तो यहाँ पर इन्हों ने क्या बता दिया का अपने पुराने mobile number पर जो OTP है वो बताएगे अगर आपने new mobile number registration के उपर click किया है तो आपको OTP डालने की जोत नहीं है directly आपका अधरकाट verify करके आप डाल सकते हैं अब यहाँ पर इन्हों ने reference number एक हमें दिया है पुराने mobile number पर एक OTP दिया है तो अब हमें क्या करना है जो नया mobile number है उसे mobile number से क्या करना है 56767 पर एक OTP अपना आएगा वो OTP और reference number दोनों को हमें लिखके send कर देना कैसे send करना होगा सबसे पहले हम SMS में लिखना होगा active space OTP हमारा जो भी आएगा वो देना है फिर space देना है फिर reference number जो हमार पास आया वो वो भी आपको 4 गंडे के अंदर अंदर यह process पूरा करना होगा उससे ज़्यादा time लेंगे तो वो expire हो जाएगा उसके बाद में यह आपर लिखा होगा please enter your mobile number आपको नया mobile number लिखना है correct के उपर click कर देना है बस इतना ही process था दोस्तों इतना ही process में आपका जो mobile number है वो successful है यहाँ पे change हो जाएगा अगर registration का होगा तो register हो जाएगा अब बात कर लेते हैं जो ऐसे cities में रहते हैं छोटे गा प्रब्द नहीं है तो उनको क्या करना है तो उनके लिए भी दोस्तों मैंने application लिख वाई यह bank manager से मैंने इलहाबाद के बैंक मेनेजर है उनसे contact करना के बाद मैंने उनको पूरी जानकारी थी उन्होंने मुझे application लिखके दिए वो same to same application आपको लिखके जाना है bank में और submit कर देना 48 घंडे में आपका mobile और चेंज हो जाएगा तो देख लेते हैं वो भी कैसे करना है मतलब सारे process step to step जान लेते हैं और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था यह जो बोया का बीवा M1 microphone इसको अगर आप जीतना चाहते हैं इसके लिए दबा के like जरूर कर दीजिए और इसको जीतने के लिए आपको comment में भी यह बताना होगा यह वीडियो आपको कैसा लगा और यह वीडियो आपको पूरा देखना है तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं application ने mobile number change की फिर हम देख लेंगे register के लिए क्या क्या کرना है तो सबसे पहले हम लिखेंगे 2 फिर लिखेंगे the bank manager, bank का नाम लिखेंगे, address लिखेंगे, bank का address लिखना है आपका address नहीं लिखना है फिर यहां पर subject लिखना है application for mobile number change इतना लिखना है और आपको scroll down कर लेना है यहां पर मैं आपको बता हूँ ऐसे ऐसे आपको application लिखना है सबसे पहले लिखना है respected sir और respected madam आपका जो भी हो bank manager जो भी हो उनका नाम लिख लिजिए यहां पर sir हो तो sir female हो तो madam लिख सकते हैं और यहां पर is humbly request to you it is humbly request that I have savings account in your bank account यहां पर my bank account number is यहां पर आपका जो bank account number है वो यहां पर लिख लेना है और I need to change my registered mobile number इतना आपको लिख लेना है और यहां पर आपको अपना फिर mobile number लिखना है फिर यहां पर आप दिखते हैं जो blank दिया गया है यहां पर आपको पुराना mobile number लिखना है और फिर यहां पर two लिखके space दे के आपको यहां पर अपना खुद का mobile number लिखना है जो नया mobile number हो वो फिर यह करने के बाद में यहाँ पर kindly update my new mobile number इतना लिखके यहाँ पर thanking you लिखना है और फिर आपको क्या करना है regards your name आपका नाम लिखना है आपका這一 when Data और आधर कार्ट के साथ में उनकी फोटो कॉफी के साथ में उसके उपर सिगनेचर यह करने के बाद में आप जैसे बैंक को सब्मिट करेंगे आपका जो मुबाइल नंबर है वो लगबार 48 गंटे के अंदर चेंज हो जाएगा अब दोस्तों जैसे हमें मुबाइल नंबर रे रेग्ट्रेशन और मुबाइल नंबर इतना लिख कर यहां पर नीचे स्क्राओं करना है यहां पर मैंने लिखा है सर फिर यहां पर लिखना है आई एं यह और नेम से जो आपका जो नाम है वह आपकी डॉक्युमेंट में हो हुँष्ट वही सेम नाम आपको यहां पर और बैंक फिर एस बर माइन मुबाइल नंबर इस नौट रिश्टर विजिटर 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 करना चाहते हैं यहां पे मुबाइल नंबर लिजिए सेविंग एकाउंट नंबर आपका लिख लिजिए और साधी साथ में थैंकिंग यू और आपका नाम निक्चे लिख लेना है और डेट लिख लिजिए आपके बैंक को सब्मिट कर देना है तो आपका जो भी होगा मुबाइल नंबर है वो लगब 48 गंटे के अंदर अंदर चेंज हो जाएगा आसा करता हूं जो इंफोर्मेशन में आज जब तक पहुंचा ही आपके लिए फायदे में रही होगी आज का ये वीडियो देखने के लिए आ को बहुत वद्धनिवाद जय हे इंद वंदे मातरम